आज था खड़ना के दिन और यह आज नहीं जाएगा कल यह ब्लॉग जाएगा और अभी हम जा रहे सोने चुकी अभी बच्चु का ही गा रहा है तो हम लोग का लेट हो गया खाते पीते और यह कल ब्लॉग आएगा अप लोग देखिएगा अभी खड़ना उनना का पूजा क टो के बाएबाए बाकी कलब लॉग आएगा जहां पास हो रहा है खरण का त्यारी और यह मेरी मौसी हैं तो यहीं बूजा किये हैं तो एक बार सभी लोग बोलिए जया चट्टी माईया और इधर पूरा अच्छे से त्यारी ब्यारी हो रहा है बाकी तो खड़ना होगा उ तो गाइज यहां पास देखे रेडी हो चुका है और यह दोनों प्याली में जो परशाद बनाए हैं मौसे वो निकाल दी हैं और एक के फाली में भी निकाले हैं और अब गाइज यहां पास मौसे जी बैठ गये हैं पूजा पे परने के लिए और इसलिए हम लोग पूरे ग्रम सांथ से बैठे हुए हैं और मौसे भी अपना दिहान लगा के बैठे हुए हैं तो यह बहुत महत्पूर्ण पर्व है गाइज बहुत यह अच्छा लगता है घर में होता है तो लगता है हाँ कुछ है तो बहुत अच्छा लगता है और थोड़ा हमको आना था जल्दी बाद हमको लेट हो गया कोई नहीं तो पूजा होने से पहले ही आया थे अभी तो पूजा मौसे कर रहे हैं और यहां पस पूजा दुगर हो चुका है कंप्लीट और उसके बाद मौसे जी हमको लगा रहे हैं सिंदूर तो अच्छा लगता है न जीतने भी सारी सुधा लोग हैं जो सभी लोग नाग पर से शिंदूर लगाते हैं तो कितना प्यारा लगता है सबका औरेंज औरेंज लगा हुआ है सिंदूर तो बहुत प्यारा लग रहे ह सबी लोग सीदु लगा करें आप यहाँ पास अब पास ही लोग बारी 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 से पढ़ नाम कर नहीं और इसके बाद हम भी सोच रहा है कि चेठ्टि में आपको परदाम करने और हम अपना जो मन कामना है मांग लेंगे और पूरा भी होता है तो यहां पास देखिए हम आ गए हैं जट्टि में पर नाम करने और कितने अच्छा लग रहे ने सिंदु लगा करके बहुत प्यारे लग रहे हैं तो देखिए इस तरह से परणाम कर रहे हैं और जितने लोग भी आएंगे प्रशाद खाने वोगो यहां पास परणाम करते हैं और हम लोग जितने भी बिहारी लोग हैं उन लोग बहुत मनाते हैं धुम धम से पर और यहां पर सबको परशाद खा रहे हैं जो मौसी इसमें खाए हैं वो हम लोग का एक नियम ही रहता है कि जुठा खाते हैं हम लोग और यहां पर से मौसी लगते हैं एक मेरी ननद हैं और विरी यहां परस डेखे जा रही है देवर के